तो जय हिंद ईवी लवर्स, चलिए इस हफ्ते की ev news पे एक नज़र डाल लेते हैं। सीधी बात, नो बकवास। दोस्तों, बड़ी खबर आ रही है गोदी इंडिया की तरफ से, जो कि एक हैदराबाद की स्टार्टअप है और 2024 तक वो इंडिया में गीगा फैक्ट्री लगाने जा रहे हैं लिथियम आयन सेल मैन्युफैक्चरिंग के लिए। ये एक बहुत ही बड़ी फैक्ट्री होगी जिसमें लिथियम आयन सेल्स इंडिया में ही मैन्युफैक्चर किए जाएंगे। और इसी क्रम में वो इंडिया की पहली ऐसी कंपनी बन गई है जिसको ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड का सर्टिफिकेशन प्राप्त हो गया है, जिसे आप BIS के नाम से भी जानते होंगे। और गोदी ने जो भी सेल्स डिज़ाइन किए हैं उसको एक थर्ड पार्टी टेस्टिंग एजेंसी ने वेरीफाई कर दिया है। तो इस लिथियम आयन की रेस में सब लोग आगे जाना चाहते हैं, लेकिन कुछ ही लोग सक्सीड होते हैं और वही करके दिखाया है गोदी इंडिया ने। और ये एक लिथियम आयन सेल्स की बड़ी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी होगी, इसीलिए इसका नाम गीगा फैक्ट्री के टर्म्स में लिखा जा रहा है, जो कि टेस्ला करता है। चलिए अब अपनी दूसरी न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं, जो आ रही है टाटा केमिकल्स से। टाटा ग्रुप की तरफ से ये खबर आ रही है कि वो कोई भी लिथियम आयन मैन्युफैक्चरिंग प्लांट नहीं लगाने जा रहे हैं अभी, और उनका जो अभी करंट का फोकस होगा वो जो एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजीज़ या पार्टनर्स हैं उन्हीं को ग्रो करने का होगा। टाटा केमिकल्स पहले से ही लिथियम कार्बोनेट का प्रोडक्शन करता है, जो कि एक लिथियम आयन बैटरी को बनाने में काम आता है, लेकिन ये कंपाउंड फिलहाल वो सिर्फ OEM लेवल पे ही बेचता है, इसीलिए वह सोडा ऐश मैन्युफैक्चरिंग में तीसरे स्थान पे है इंडिया में। लिथियम कार्बोनेट का प्रोडक्शन करने के लिए सोडा ऐश भी काम आता है। टाटा केमिकल्स फिलहाल काफ़ी प्रॉफिट में चल रहा है, इसीलिए ये इसी पे फोकस करना चाहते हैं जो इनके एग्जिस्टिंग बिजनेस पहले से ही हैं। खैर चलिए हम अपनी तीसरी न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। तीसरी न्यूज़ आ रही है हिंदुस्तान मोटर्स की तरफ से, जो एक जॉइंट वेंचर करेगा यूरोपियन पार्टनर के साथ और इंडिया में 2023 तक टू व्हीलर्स लॉन्च करेगा इलेक्ट्रिक। फिलहाल कंपनी अपनी रीस्ट्रक्चरिंग कर रही है और इन्वेस्टर्स वो फरवरी के बाद ढूंढना चालू करेगी। और दो साल तक इलेक्ट्रिक व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग करने के बाद टू व्हीलर्स की ये फोर व्हीलर्स में आएंगे। तो ईवी टू व्हीलर्स की रेस वैसे भी हाई होने वाली है फ्यूचर में। चौथी खबर आ रही है बजाज ऑटो की तरफ से। बजाज ऑटो अपना electric scooter Bajaj Chetak electric अब देश में पचहत्तर लोकेशन से बेचना चालू करेगा। फिलहाल बजाज चेतक सिर्फ मेट्रो सिटीज़ में ही मिलता है। अब इस फाइनेंशियल ईयर में वो लोग चाहते हैं कि हम पचहत्तर नई लोकेशंस पे इस electric scooter को बेचना स्टार्ट करें। बजाज चेतक की वेबसाइट पर जाके आप चेक कर सकते हैं कि आने वाली लोकेशंस कौन-कौन सी होंगी। ये बहुत ही जल्दी यहाँ अपडेट कर दिया जाएगा। दोस्तों, पांचवी खबर आ रही है महिंद्रा ऑटोमोटिव की तरफ से। महिंद्रा ने हाल में ही अपने ईवी प्लान्स के लिए उन्नीस सौ पच्चीस करोड़ रुपए रेस किए हैं, वो भी एक ब्रिटिश इन्वेस्टमेंट एजेंसी से, और उसकी करंट वैल्यूएशन है लगभग सत्तर हज़ार करोड़ रुपए। एक्स यू वी थ्री हंड्रेड की तरह दिखने वाली E X Q V four hundred बहुत ही जल्दी ये सितंबर में लॉन्च करने वाले हैं और वो नेक्सॉन ईवी से सीधी टक्कर लेगी। और दो हज़ार सत्ताईस तक इनका ये टारगेट बीस से तीस परसेंट का है कि महिंद्रा की जो भी एस यू वीज़ बिकेंगी उसमें इलेक्ट्रिक वाहन शामिल होंगे।
दोस्तों, छठी और आखिरी न्यूज़ आ रही है हीरो इलेक्ट्रिक की तरफ से। हीरो इलेक्ट्रिक और महिंद्रा एंड महिंद्रा के बीच में जो पैचअप हुआ था कि इनकी फैक्ट्री से ही हीरो electric scooter बनाए जाएं, उस फैक्ट्री ने अपना पहला बैच बाहर निकाल दिया है और ये सारे स्कूटर महिंद्रा के पीतमपुरा प्लांट से ही निकले हैं। महिंद्रा के साथ मिलके इनके अलग ही प्लान है और ये बहुत ही जल्दी और भी टेक्नोलॉजीज डेवलप करेंगे महिंद्रा के साथ मिलके। हीरो इलेक्ट्रिक की काफ़ी ज़्यादा डिमांड है इंडियन मार्केट में, खासकर हीरो ऑप्टिमा की, जो कि आउट ऑफ स्टॉक हो जाता है बहुत ही जल्दी। और इसीलिए हीरो और महिंद्रा मिलके अब ज़्यादा प्रोडक्शन कर रहे हैं जिससे वो कैटर कर पाएँ मार्केट की डिमांड्स को। तो उम्मीद है दोस्तों आपको इसी हफ्ते की ev news पसंद आई होगी। अगर आपको ये न्यूज़ पसंद आई है तो कृपया हमें सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करते हैं और शेयर भी कर दें। जय हिंद ईवी लवर्स।